हेलो गाइस, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं त्यागी जी टेक्निकल। तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने wordpress ब्लॉग पर sticky post कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइज़ ये मेरा wordpress का ब्लॉग है। इस पर जो है मैंने तीन पोस्ट जो है अभी तक डाले हैं सिर्फ। ये देखिए, पहला पोस्ट ये है, दूसरा पोस्ट ये है और तीसरा पोस्ट ये है। ठीक है, ये पोस्ट जो है मैंने 25 जून को डाला। सबसे पहले ये पोस्ट डाला था, उसके बाद मैंने ये पोस्ट डाला, उसके बाद ये पोस्ट डाला। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि मुझे ये वाला जो पोस्ट है जो मैंने सबसे पहले डाला, how to add a new blog post in WordPress, ठीक है, ये वाला जो ब्लॉग पोस्ट है, ठीक है, इसको मैं सबसे पहले सबसे ऊपर रखना चाहता हूँ, यानी कि यहाँ पर। बट पोस्टिंग के अकॉर्डिंग ये वाला पोस्ट सबसे ऊपर आएगा क्योंकि मैंने इसको सबसे बाद में पोस्ट किया है। तो ये वाले पोस्ट को अगर ऊपर रखना है, सबसे ऊपर दिखाना है, उसके लिए हमें इस पोस्ट को स्टिकी बनाना पड़ेगा। sticky post कैसे बनाते हैं तो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आप अपने wordpress के डैशबोर्ड में जाइए। तो मैं इस ब्लॉग के डैशबोर्ड में जाता हूँ। मैंने पहले से ही लॉगिन कर रखा है, तो मैं डैशबोर्ड में जाता हूँ। डैशबोर्ड में जाने के बाद आप जो है पोस्ट के ऑप्शन पे चले जाइए। यहाँ पे ऑल पोस्ट आएगा, आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद मुझे ये तीनों पोस्ट मिल गए, ठीक है। और मुझे ये वाला जो पोस्ट है, how to add a new blog post in WordPress, इसको मुझे सबसे ऊपर दिखाना है, यानी कि स्टिकी बनाना है। तो मैं इसको कैसे कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे एडिट पे क्लिक करूँगा। एडिट पे क्लिक करने के बाद ये पोस्ट ओपन हो जाएगा। पोस्ट ओपन होने के बाद देखिए यहाँ पे साइड में मैं सेटिंग में जाऊँगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा विजिबिलिटी का। यहाँ पर एडिट पर क्लिक करूँगा। एडिट पर क्लिक करने के बाद देखिए ये ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। Stick this post to the front page, यानी कि इसको स्टिक कर दीजिए ऊपर फ्रंट पेज पे सबसे ऊपर। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, इसको ओके पर क्लिक कर दूँगा और फिर मैं अपडेट कर दूँगा। अपडेट करने के बाद ये पोस्ट अपडेट हो गई है, स्टिकी बन गई है। अब मैं एक बार चेक कर लेता हूँ अपने ब्लॉग में। तो मैं यहाँ पे अपना ब्लॉग ओपन कर लेता हूँ। ब्लॉग ओपन करने के बाद देखिए ये जो पोस्ट सबसे नीचे थी सबसे ऊपर आ गई और बाकी के जो पोस्ट थे वो नीचे चले गए। और अगर आप चाहते हैं दो पोस्ट को स्टिकी बनाना तो वो भी देखते हैं, ठीक है। तो अगर मैं चाहूँ कि ये how to create a page in WordPress, ये थर्ड नंबर पर अभी पोस्ट शो हो रही है, इसको भी मुझे जो है स्टिकी बनाना है, तो मैं इसी को क्लिक करूँगा और एडिट पोस्ट में चला जाऊँगा, ठीक है। अब मैं वापस से यहाँ पे विजिबिलिटी पे जाता हूँ, पब्लिक के बराबर में एडिट बटन है, इस पर क्लिक करूँगा और इसको भी स्टिकी बना दूँगा। अब मैं इसको ओके करता हूँ और फिर मैं अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। अपडेट हो गई है पोस्ट। अब मैं फिर से अपना ब्लॉग चेक कर लेता हूँ।
देखिए तो ये वाली पोस्ट जो है ऊपर आ गई, इसके बाद ये वाली आ गई। तो यानी कि इसका मतलब ये है कि आप जो सबसे बाद में स्टिकी बनाएंगे वो सबसे ऊपर रहेगी। तो आप इस तरीके से अपनी पोस्ट को अपने हिसाब से जो है लिस्ट कर सकते हैं, कौन सी पोस्ट आपको ऊपर दिखानी है, कौन सी आपको नीचे दिखानी है, ठीक है। तो I hope आपको sticky post wordpress में बनानी आ गई होंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे जो मैं वीडियोस डालूं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।